बारुवान में सबका जीवन निश्चित किया, चीथी का, मखी का, मच्छा का, मनुश्य का, हाथी का, बोडे का, ईश्वर के बनाए हुए ईसब है, तो ईश्वर ने सबकी उमर निश्चित किया रखिए, तो उमर पूरी होने के कोई मरे तो कोई बात नहीं, लेकिन भीमारी से कोई नहीं मरना चाहिए पूरी देश में यह हमारे अभयान का भुख्य देश है इसके लिए आप बोलेंगे क्या करें तो एक तो काम यह करो कि सबेरे यहां आजाओ आज कल से यहां योग कर्षा शुरू हुई है आज भी हुई है कल भी चलेगी परसों भी चलेगी चार द पाज बजे से साड़े साथ बजे था वो रोज सिखाते एक दिन भी छुटि नहीं करते हुई तो टीवी चैनल खूल के देख लो और ये सीख के करना शुरू कर दो बीमारियां आपकी ठीप होती चली जाए दूसरा मेरा निमिदन है कि आप जब योग और प्राणयाम करें और बीमारियों को ठीप करेंगे तो ये एक रास्ता तो है दूसरा इससे भी बड़ी बात है कि योग और प्राणयाम अगर आप करने लगे तो बीमार ही नहीं पड़ेगे एक बात तो ये है कि आपकी अभी जो बीमारी है वो ठीक हो जाएगी दूसरी बात इससे भी तो हमेशा हम निड़ोगी रहें, स्वक्त रहें, भगश में कोई बीमारी ना है, इस द्रश्टी से एक तो योग करायम करना, और दूसरा छोटे-छोटे कुछ नियम का पालन आप करने लगो जिंदगी में, तो बीमार यहां आपके जिंदगी से कोसा घूर रहें, हमारे भा का शेक महान महर्शी हुए, महर्शी शुष्रुप, उनके बारे में कहा जाता है, वो कभी बीमार नहीं पड़े, एक इनके बारे में कहा जाता है, वो कभी बीमार नहीं पड़े, ऐसा मैंने पढ़ा अपने शास्त्रों में, कि आज से थोड़े साल पहले तक कई महान छीवन को पहा तो पता चला में नीविट प्रायाम करते थेlle सागना करते थे और कुछछ खाने पीने के नियमों का प capability करने लगे। और योग प्रायाम नीविट रूप से करने लगे। तो आज भी गारंटी है कि हूँ कभी बीमार नहीं पड़ेगा अब महर्शी बारवट, महर्शी चरथ, महर्शी शुशुरुत तो भूत का लोग है मैं तो बर्दमान का उधारण दे रहा हूँ जो आखी आखों के सामने है हमारे योग्रिशी स्वामीर आमदेव जी है सालों साल से बीमार नहीं पड़े मैं पूरे देश में घूमता रहता हूँ अखवार वाले बहुत जगे मुझे मिलते हैं पत्रका वो मुझे मजाग करते रहते वो कहते है राजी भाई हमको एक ख़बर की बहुत दिनों से प्रतीक्षा है मैं बोला क्या ख़बर चाहिए आको दावा कब बीमार पड़ा ये ख़बर चाहिए मैं पूछा क्यों चाहिए कहते है पहले पन्ने पर छापेंगे अखवार क्या देखो इनकी बुद्धी हो प्रत्रकारुशी कि बावा कब बीमार पड़ा इसको पहले पन्ने पर चाहना चाहते तुमको क्या मिलने वाला है कहते मजा आएगा और सब को कहेंगे कि बावा खुद बीमार है और दूसरों का इलाज करता शिरता तो मैंने उन सभी पत्रकारों को यह पहना शुरू किया है कि इस ख़बर का तुम इंतजार करते रहो कभी मिलेगी नहीं यह ख़बर क्या लगे क्यों मैंने का बावा बीमार पड़ ही नहीं सकता कारण क्या है कारण वही है जो महर्शी बागभट, महर्शी इचरण, महर्शी शुष्रुप किया करते थे वही परंपुदिनी स्वामी राम देव जी करते हैं तो अधि दिल योग प्राणायाम और साधना करना और खाने पीने के नियमों का पालून करना तो कहा गया है कि जो खाने पी है कि नियम ध्यान रखे और साधना करे योग की तो बीमारी में आपड़े तो मैं आपसे वह नियम भी कहना चाहता हूँ माताओं मेहनों के विश्र शुरुप से बताना चाहता हूँ ताकि बच्चों को वो संस्कार में ये नियम बता सके और ये जो बहने बैठी हैं इनको भी ध्यान से सुनना है ये सब नियम योग प्राणायम तो सबेरे सीख लेना कल आ जाना ये आनंद भाई यहाँ पे हैं ये सिखाएंगे कल भी सिखाएंगे परस्व भी सिखाएंगे दो दिन में आ जाएगा और ये प्राणायम बड़ी सरण युद्या है दो ड़ाई गंटे में कोई भी सीख सकता नियम मैं बता के चला जा रहा हूँ कल से आज से और अभी से अपने जीवन में कुछ नियम का पादन आप करो तो बहुत बिनम्वता से मैं कहा रहा हूँ आप भी परंपुझनी स्वामी राम देंजी की तरह से मिरोगी रहोगे कभी आपको कोई तर्कीत नहीं होने बाए तो आप बोलोगे कौन से नियम है कुछ चार-पांच नियम बताता हूँ जादा नहीं बताओगा क्योंकि जादा नियम याद नहीं रहेंगे और चार-पांच नियम भी आपको याद हो गए तो बहुत काम थे पहला नियम जिन्दगी भड़ के लिए इसको पालन करना सारो विध्याती इसको ध्यान से सुने उनके माता पिता भी सुने जिन्दगी बार निरोगी रहना है तो आयूर वेचिवित्सा शास्त्र में ये कहा गया कि वात, पित और कफ तीनों को संतुरित रखो तो बीवार में पुड़ों तीन तरह से बीमारी आती है आयूर में ने कहा गया वात खराब हो जाए, पित खराब हो जाए और कफ, कफ बिगड़े वात बिगड़े और पित बिगड़े तीन तरह से बीमारी आती है, मैंने थोड़ा अभ्यास किया तो पर चला बात जब बिवरता है, तो सबसे जादा बीमारी आती है, सबसे जादा, और उन बीमारीयों की संख्या है करीब 86, 80 और 86 बीमारीया आती है, जब बात बिवरता है, यह गुप्यों का दर, यह कमर का दर, दिये कर निंकाता दिये, जोड़ों काकर दिये, सब बात की बिगणने की बीमारी है, हर कटेक आता ना ये भी बात की बिगणने की बीमारी है, ब्रेन एमरेज हो जाए, बात की बिगणने की बीमारी है, तो बात बिगणने की बीमारी है, तो बात बिगणने की बीमारी है, त तो आप जीवन बर इस बात को याद रखो, कि आपका बात आपका पित आपका कफ ना बिगड़े, नियमित योग और पहना याम करना वो तो एक काम है, नियम भी ध्यान रखना है, तो आप बोलेंगे क्या करें उसके लिए, बात पित कफ कभी नहीं बिगड़ेगा आपका, अगर आप एक काम करों, खाना खाने के बाद कभी भी पानी मत प्यों, ये नियम है, आयर वेट चिकित्सा शास्त्र में लिखा गया है, भोजन अंते विशम बारी, माने भोजन की अंत में पानी पी लिया, तो समझ लो जहर पी लिया, इतना खराब कहा गया है, ये कहा गया भोजन के बाद में जो पानी पीते हैं, उनको किसी दुश्मन की जरूरत नहीं है, वो अपने ही सबसे बड़े दुश्मन, अब आपको ये तो बड़ी मुश्किन हो लिए, हम तो खाने के बाद पानी पानी पीते हैं, लोटे पे लोटा गटके, और कई लोग तो खाने से ज्यादा पानी पीते हैं, और अगिरुवेत कहता है कि खाने के बाद पानी पीओ ये चक्कर क्या है, ये चक्कर को मैं सरल भाशा में समझाता हूं आपको, ये चक्कर क्या है, चकर ऐसा है कि जब आप खाना खाते हो, खाना पेट में इकठा होता है, पेट में छोटा सा इस आप पर एक छोटी सी थैली होती है, उसको कहते हैं जठर, उसी को कहते हैं एपिगेस्ट्रियम, MBBS वाला कोई होगा तो एपिगेस्ट्रियम कहेगा, BAMS वाला होगा तो जठर करेगा, ये जठर या एपी गैस्प्रियम एक थेही होती है इसमें सारा खाना इकठा होता है आपने रोटी काई, आपने दाल खाई, आपने चावल खाया आपने दही पिया, आपने दूप पिया, जो भी किया वो सब उस एपी गैस्प्रियम माने जठर में आता है अब जब ये सारा खाना जठर में एकठा होता है तो इस खाने के पचने की क्रिया शुरू होती है और खाने को पचाने के लिए उसमें अगनी जलती है आग जैसे रफोई घर में होता है न हम गैस को जलाते हैं तो आग जलती है उसके उपर हम कुछ भी पका सकते अगर गैस जले हैं तो दूद रखतो दूद में चावल डाल दो खीर पक जाएगी लेकिन अगर गैस नहीं है तो कुछ नहीं पकेगा ऐसे ही प्रेट में होता है अगनी उसी को कहते हैं जठर अगनी बिलाके कहते हैं जठर अगनी तो हम खाना खाते हैं अगनी जल जाती है फिर खाने का पचना शुरू होता है अब मुझे आप यो बताओ, कि हमने खाना खाया, अगनी जलना शुरू हो गई, खाना पचना शुरू हो गया, तभी हमने गटक गटक पानी पी गए, क्या होगा, अगनी जलेगी कि बुझेगी, अब अगनी बुझ गई तो खाना नहीं पचेगा, खाना नहीं पचेगा, तो खाने को पचने के लिए अगनी को जल्ले दो अगनी को जल्ले देने के लिए पानी मत दालो उसके ऊपर इसलिए खाने के बार पानी मत प्यों सबन में आया अब यह जो खाना है यह जो पचता है शरीर में तो पचा हुआ खाना रसमें बदनता है और उस रसमें से मास मज्जा रक्त वीर मल मूत्र बनता है मल और मूत्र शरीर के काम का नहीं है शरीर उसको छोड़ने का है लेकिन मास मज्जा रक्त वीर जो काम की चीज़े है शरीर उसको धारन कर लेगा तो खाना पचेगा तो मास बनेगा रक्त बनेगा वीर बनेगा ताकत आएगी और खाने को पचा के जहर बनाना या सख़ा के जहर बनाना तो समझ में आया तो खाने के लिए अगनी के लिए पानी ने जाल सकते उसके उपर तो अगनी उसका भूदा निकालो उसको मैश करो फिर पानी मिलाओगे ना, तभी तो रस बनेगा, तो कोई भी रस बनाने के लिए पानी मिलाना पड़ता है, तो बेत में भी खाना पच कर रस बनेगा, तो रस में पानी मिलाना पड़ेगा, तो खाना पचने के बाद जब रस बने तब पानी पीओ, आप बलूगे, ये कितनी ये लगबद एक से तेड़ घंटे में होता है। हमने दस बजे खाना खागीया तो 11 बजी के आसपार सबस्पन्हा पिघो हो जा। और साड़े 11 बजी तक मों बंता रहता, तो 11 से साड़े 11 के बीच पानी पियो। मतलब एक से तेड़ घंटे के बाद पानी पियो। खाना खाते ही प्यास लगती है तो क्या पीना, कई लोग कहते हैं कि मुझ सूखता है, गला सूखता है, प्यास लगती है तो क्या पीना, तो आयोगेद ने ये कहा, कि खाना खाते ही अगर प्यास लग रही है, तो तीन चीज़ें पीना, पानी छोड़कर, पानी तो नहीं पी तो क्या पी सकते हैं, एक तो पीना दूद, दूसरा पीना मठा, मठा बने लक्सी, चाच कहते हैं, तो दूसरी पीनी चाच, और तीसरा पीना कोई भी फल का रस, खाने के तुरंद बाद अगर प्यास लगे, तो या तो दूद पीओ, या तो चाच पीओ, या तो फल का रस पीओ, पानी मत पीओ, पानी पीना है, एक से बेड़ भेंटे के बाद, अब आप ये ध्यान से याद रखो, कि सवेरे का खाना अगर खाया हो, तो हमेशा फलों का रस पीओ, खाने के बाद, दूपैर का खाना खाया हो, तो हमेशा चाच पीओ, खाना खाने के बाद, और रात का खाना खाया हो, तो हमेशा धूद पीओ, खाने के बाद, सबेरे पीना है फलों का रस, दुपेर को पीनी है छाच, और रात को पीना है दूड़, अब आप पुछोगे ये क्यों, क्या दूद सबेरे नहीं पी सकते, क्या छाच रात में नहीं पी सकते, क्या फलों का रस कभी नहीं पी सकते, आयर्वेग में ये कहा गया, कि कोई भी च परी के हैं नियम, चाज पीने है तो दुपयर कोई पीना, दूद पीना है तो राज कोई पीना है और जूस पीना है तो सवेरे, कारण उसका ये है कि हमारे पेट में कोई भी चीज खाए या पी है, उसको पचाने के लिए खास तरह के पाचकरस की ज़रूरत पढ़ती है, जि अगर दूद पीना है दूद को पचाने के लिए पाचकरस चाहिए, दही खाना है दही को पचाने के लिए पाचकरस चाहिए, जूस पीना है जूस को पचाने के लिए पाचकरस चाहिए, तो जूस को पचाने वाला जो पाचकरस है वो पेट में सवेरे सवेरे ही बनता है, तो दूद को पचाने वाला पाचे कर शाम को बनता है, इसलिए कहा गया है दूद शाम को पियो, तो सबेगे का खाना खाने के बाद जूद पियो, दुपेर का खाने के बाद यसी छाच, और रात का खाने के बाद जूद पियो, समझ गे, अब आप यह गाओ कि जूद तो मिला छोड़ा नमक दाल लो शिक्व रियार हो गया सुबह से खाने के बाद तुरंत आप शिज्दंजी पी सकते न रात को बूप किसा ठीक है अब एक आखनी सवा आपके दुखक आसकता है कि खाने के पहले पानी पी एक है तो नौर्वच के बारा मिनत के तेट भरके पानी पी सकते हो खाने के पानी के बाद के पेना है कम से कम एक से डेड़ गज़ा ठीक है पहले पीना है तो अर्टालीस मिन है अर्टालीस मिन पता है जितना पानी आप पिएगे वो सब पच लेता है पेट खाली रहता है अर्टालीस मिन झूछ कहीं ऑजन बाद जूस में तो पानी हना किहा। पानी जब किसी चीज में मिल जाता है तो बिल्कुल ख़परनाग नहीं रहता है, पानी का अपना गुड़ है, पानी के बारे में एक गाना लिखा गया इस देश में, पानी रे पानी के रहा रंग कैसा, तो जिसमा मिला हो उस जैसा, तो पानी को दही में मिला दो तो पानी दही जैसा हो जाता है, पानी को दूद म पानी के बारे में एक गाना लिखा गया इस देश में, पानी तेरा रंग कैसा, फिर जिसमें मिला उस जैसा, तो पानी को दही में मिला दो तो पानी दही जैसा हो जाता है, पानी को दूद में मिला दो दूद हो जाता है, पानी को जूस में मिला दो जूस जैसा हो जाता है, तो खाने के बाद अखेले पानी नहीं पीना है, जूस वाला पानी पी सकते हैं, समझ गए? अखेला पानी पीना है तो एक गई दोर तीस मिनट के बाद, ये एक बाद कितने लोगों को समझ में आगी जे रहा तो था? अरे भाद, सब को समझ में आगए? बाद, परम पूजी नहीं है, स्वामी जी इस नियम का पालन बताते हैं कि वो 15-16 वर्ष के थे तब से करना है, और ये भी उनके स्वास्थ का सबसे बड़ा राज है, अभी तब बीमार नहीं हुए, कारण उसका एक ही है, कि खाने के एक ग गेंटे बाद ही पाही पीते हैं, अब आप भी कार से ये नियम कारुचा में जरू है, मैं भी इस नियम का पालन करता हूं 18 साल से, और 18 साल से मैं बीमार नहीं पाड़ा हुए, पिछले 18 साल में मैंने 3 लाख किलो मिकर का प्रवास किया, पूरे देश का, अगर आप भारत क कि परिक्रमा करो तो तीम बार करेंगा है, अब ये परिक्रमा की है, हमाई जास से की है, रेल से की है, कार से की है, पैदल भी की है, साइटिल से भी की है, नोटोसाइकल से भी की है, बैल गारी से भी की है, खचक भी की है, रजे कर मी बठते की है, बोडे कर मी बैठते की है, U Yasal उन्टकर भी बेठा हिना एक बार jason remembers गया था U Yasalua के यात्रा की तो सब तरफे यात्रा की है और आपको एहरानी होगी 18 साल की इस यात्रा में एक गिन भी मेरो फीठ ना दर्द नहीं हुआ फार मा दर्द नहीं हुआ पेत मा दर्द नहीं हुआ बीमार नहीं पड़ा, वस्कीटल नहीं गया कभी, कारण उसका एक ही है, इस नियम का तालन में भी करता हूं, खाने के एक देड़ गंटे बाद ही पानी किता हूं, आप भी करोगे, तो बीमारी खतम, पका, अच्छा अब ये सब को बताना है, जो जो यहां नहीं आये हैं वो बहुत दूदागेशा नहीं है, तो उनको भी बताना है, क्योंकि आपको मुक्ष में जाना है, अब मुक्ष की शर्त है, पहले खुद मीमारी से बाहर आ जाओ, फिर दूसरे को ठीक करो, तब ही मुक्ष में लेगा, इसलिए अपने तक्सीमित मत रखना इसको, दूसरे को बतागेशा अब दूसरा नियम आईरुवेथ का है, कि पानी कभी भी पीना पड़े, तो घूट घूट भरके ही पीना, एक साथ बिटा अगेशा ओगेशा पानी में पिना, ये बहुत गलब तरीका है, पानी पिना, लोटा मुह में लगाया, जब तक खाली नहीं होता हम अ यह तरीका नहीं लेना पानी पीने का इस तरीके से पानी का सबसे ज़्यादा तकलीफ आपके ही शरीद में आती है। दोरीक गोखे, फिर जूसरा गुफ पिया, फिर भोखे, फिर तीसरा गूफ फिर जौथा गूफ। गूफ से जौफ भूफ धानी में पीनाइख बोलो के क्यों, कारन बता दो। हमारा जो मुल है ना इसमें हमेशा लार बनती है। मालो का है। फूक फूक शुक लार। एम्विवेस वाले इसको स्लाइबा करते है। जेली वार, स्लाइबा, हमनों ही इंडी वाले लार है। यह जो लार है न, यह सबसे ज़ादा कीमती चीज है। आपको मरूम है इसकी कीमत कितनी है। जो आप खोकट में थूपते रहते हो, मैं इसकी कीमत बताना चाहता हूँ आता है, पहली बार जब मैं अमेरिका गया तब मुझे इसकी कीमत पता चाहिए, अमेरिका में एक बहुत बड़ा समस्थान है, तो बता ही क्या करता है, लोगों को अपने आप उलाता है, और एक बड प्रिमीटर थूको, तो दस अजार रुपय देखे, चाहांच मिली ये चाहँ थूक होता है न, ये दस अजार रुपय का है, उसको भिर वो छोटे-छोटे पैकेट में बंद करते हैं, और फिर बेचते, और वो खुब दिखता है, थूक दिखता है, लाड बिखती, मैं उनको कैंसर होने में लार बनना बंद विखता है, आपने सुना है कैंसर के मरीज को कुछ भी खिलाओ तो सब कुछ उकलाट देता है, जब कैंसर चौथी आवस्था में पहुचता है न, तो वो आदमी पानी भी नहीं पीपाता, दूर भी नहीं पीपाता, कुछ भी तो जिनके मुह में लार बनना बंद हो जाती है, उनके मुह में ये नकली लार डाली जाती है, और ये दसजार रूमेजी पांच मिलीग्राम आती है, इसको आप ठोकटना ठोकते हैं, तो आज से ठोकना बंद है। मैं बाता हूं, बेनों, भाईवां को सबको ये कहना चाहता हूं, आदमी को छोड़कर कोई जानवर नहीं थूपता कभी। सदारकार, सोचो, एक दिन में आदा किलो थूप या, लाखों रुपय का फाल तुमें फुकट में नुकसान करने। इसको थूखना नहीं। फिर क्या करना, बागवान न ये जो थूप बनाया न लार, ये पेट में अंदर ले जाने के लिए बनाया। पानी को भूट भूट जब पीओ तो ये बार बार लार फेट में जाती है। ये जो लार होती है, इसको रसाइन शास्त्र की भाशा में कहते हैं, कि ये छारिय होती है। आपने सुना, पेट में हमेशा अमल बनता रहता है। तो अमल में ये छार मिले, तो अमल को निश्प्रभावी कर देता। विज्ञान का एक सिथान्त है, एचिड और अल्किलाइन दोनों मिलें, तो एक दूसरे को नूझरल कर देते हैं। तो मुकी छार माने लार बार-बार पेट में जाकर अमल में मिले तो पेट का अमल शांत रहता है। जिनके पेट का अमल शान्त रहता है, उनका जीवन भर बाद संतुलित रहता है, कफ संतुलित रहता है, और बाद और कफ संतुलित रहे हैं, तो 108 बीमारिया कभी नहीं आती, इसलिए नियम बनाये गया, पानी को घूप घूप पीओ, ताकि बार बार लार पानी में मिली के प जीवन भर में रोगी रहे, तो पानी धूद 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 पीना शुरू कर, अब आपको मैं एक ज्यानकरी देता हूँ जिए, आप देखो पशू पच्छी पानी को हमेशा धूद धूद पीते, पच्छी को देखो चिडिया को पानी पीने आती है, कपुंतर को देखो, तो जानवरों को देखो, कुत्ता कैसे पानी पीता, चाठ चाठ, चीता, लकर भग्गा, सब चाठ के पानी पीते, तो ये पशू पच्छी हमसे जादा स्वस्त रहते, मैंने आज तक किसी चुडिया को ओबर बेट नहीं देखा, नहीं दूखा आज, और किसी जानवर को पानी पीता, आज की ध्यानी कर दो इस बाद, ये मनुष्य है, जो सब बीमारियों से लदा खटा है, क्योंकि ये पानी को भूट पूट पीता, गटा अगर पीता गटा कर से, पानी गटा अगर पीना बने, कैसे पिएंगे, गूट गूट, एक गूट पिया, थोड़ी दे गूटे, एक गूट पानी को मुँ में घुमा, चारो तरफ, ताकि सब लाग मेरी के अदर गट, समझ गए, दो नियम हो गए, अब तीसरा नियम है, कि सबेरे सबेरे जब सो कर उठें, तो सबसे पहले पानी पी, सबेरे उठते ही, मुँ नहीं दोना, कुला नहीं करना, पह है, वो पानी पीजाई अंदर जाएगी, और सबेरे की लाग सबसे ज़ादा की उठी है, फ्रेश है ना, सबसे ज़ादा की इसलिए उठते ही पानी पी, कि इतना जितियार्थी लोग कम से कम दो गिलास, और बड़े लोग तीन गिलास, और पीने का करीका, घूप, घूप, ठीक है, दो फाइदे होंगे, एक तो राजबर की लाग अंदर गई, बहुत ताकट देती होंगे, दूसरा उठते ही पानी पीओ, तो सारा पानी बड़ी आप में जाता है, और बड़ी आपकी सफाई शुरू हो जाती है, जस-बंदर मिनट के बाद ही आपको प्रेशन बन में सबसे कम समय लगता है कि में, आप टाइलेट में घुसे, दो-तीम मिनट में बाहर आए, तबी आप स्वस्थ हैं, लेकिन वहां आदे घंटे बैठ गए, तो समझ लो, बीमारों के बीमार हैं, समझ गए, तो उठते ही पानी पीलोगे, पेट सास हो जाएगा, त्यों पाफरी में, पाप साफ़ुआ, जाता ही, तो उठते ही पानी पीना, कितना, दो गिलास विदियात्यों हो गो, तीन गिलास बडे लोगो, तीन नियम हो गए, अब चोथा और आउकरी में, थैंडा पानी कभी नहीं पीना, कभी नहीं पीना, कितनी ही गर्मी पड़े, बेर वेट में ये कहा लेया खिल जिस पानी का इंदा है अब 27 से कम पाणी कौह सा होता है यह चार पाज संटीग्रेटर का है और बरंफ मिलाया हुँनैं वो करीप करीब में नहीं घ्रस्रीयूं तो फ्रीज का पानी नहीं पीना वर रस का नहीं पीना, खंदा पानी प्यो, तो तक्मीच कैión हो की आपका पेट गरम है third कर जा किना राज है सब कर existat he cara तहूं का फेट कर हो दांद ध॥िन , unfagam आप गरम पेट में हो ठीन्दा थनी दंडा होगा kill या तो पेट पानी को गरम करेगा, नहीं तो पानी पेट को ठेंदा करेगा, यह तो होगा, गरम पेट में ठेंदा पानी डाला, या तो पेट पानी को गरम करे या पानी पेट को ठेंदा करे, मालो पानी ने पेट को ठेंदा कर दिया, थोड़ी देर के लिए सोच, पानी ने अदमी जब थंदा होता हैं पेठ के ढ़ना मी का ढ़नाता है आदमी एक ढ़ना पर राम नाम सब चोग स्थ डेर और आप सब मतायं बहने जानती है ना हम अदमी जब ढ़ना होता है तो घरे बाहर झीजुरे ब consumption Terazbea जब तक आदमी का शरीर गरम है तब तक उससे लिपट लिपट के रोते हैं ठंडा होता ही दूर से प्रणाम करना शुरू करते हैं और इतना दूर से प्रणाम करते हैं कि भेहरानी होने लगती है कि ये सगे लोग है समझ लो ठंडे शरीर की इजब नहीं है और जैसे ही घर के बाहर आया शरीर ठंडा तो महले पर उस वाले एक ही बात दोते हैं जंदी लेके जाओ जंदी करो जंदी करो अरे भले आदमी 40 साल जिसमें इतना बढ़िया मकान बनाने में लगा दिया ठंडा हो ती कि हने लगे जंदी करो जंदी करो टगयाओ निकालो इस मकान से यह जबने इसकी समझ लो ठंडे शरीर की इजब नहीं है तो ठंडा पानी पीटे प्यो ठंडा करنا शरीर को तो इसकी ठंडा पानी नहीं पेडा अब गंबीर बार्जु मैं कहना चाहता हूं जो जैते ही हम ठंडा पानी पीते हैं पेट पानी को गरम करता है और जब पेट पानी को गरम करेगा तो पेट में पानी गरम करने के लिए उर्जा की जोलियत परती है वो उर्जा रक्त मैंसे आती है तो साय शरीर का रक्त पानी को गरम करने के लिए पेट में उतराता है अब शरीर के हर अंग में रक्त की कमी आ जाती है और वो रक्त की कमी अगर तीर मिन तक रह गई तो शरीर के अंग काम करना पंद कर जाते हैं और उस स्थती में आदमी का शरीर विकार हो जाए। इसलिए कभी भी धंदा पानी नहीं पीना। सबन्या आया। फिर आप पुछोगे घड़े का पानी पीना चाहिए। मिट्टी के घड़े का पानी गर्मियों में पीना। मैं जून की गर्मी आएगी तब मिट्टी के घरे का पानी पी सब्सक्राया लेकिन फ्रिज का पानी तद भी नहीं पी पिए अब मैं एक मजे की बात बतातु है जब मैं पहली बार विदेश प्रवास में गया, तो मैंने देखा वहां के लोग थंदा पानी पीते है, इतना थंदा पानी पीते हैं, कि पानी को फ्रीज में रखते हैं, सक्रिज में उन्यू थें, फिर पानी को निखानर भीष गभीष, परिणाम जानते ही क्या है जब भूत थेंडा पानी पीते है तो मैंने कहा ना शरीर का सार अज़र तुतानी को गरम करने के लिए पेट में आता है तो शरीर में एक हंग होता है जिसको हम बड़ी आथ कहते हैं लार्ज इंटेस्टाइड जो है न ऐसे होती है पाइट की तब स और इसी में से मल निकलता है जब बहुत थेंडा पानी पी लेते हैं तो इसका जो खून है न लार्ज इंटेस्टाइड का ये पेट में चला जाता है तो ये शिकुण जाती है पंद हो जाती है तो ज्यादा थेंडा पानी पीने वालों की बड़ी आथ बंद हो जाती है और तो बड़ी आत बंद हो जाईगी, तो बन नहीं निकलेगा, तो घंटों घंटों उंको बैठना पढ़ेगा, संदास्कर. So, मैंने देखा, यूरोप और अमेरिका के लों, जब जाते हैंना टायुएट में, तो दो दो मेंटे बाहर नहीं आते, अंदर ही बठे लेगा. और मैं पूछता हूँ बहाईओं करते क्या वंदर दो मैंटे। तो करते हैं कि पेट साफ मी होता। फिर मैं पुछता आज अजो आती नहीं समस्या पता है क्या है उनको खबजियत हो जाती है और खबजियत का कारणचा बड़ी आजिकुड का इबंद हो गई अम्मल निकलेगा नहीं इसमें से यह समस्या कहां से शुरूँ हो यह थंदा पामी पीने से तो आप लोग पीओगे थंदा पामी? नहीं गाना गाना कोरेगा आप दूस्या तो विद्यार्थियों को समझ में आया? पहला नियम खाना खाने के एक घंटे बाद पानी पीना दूसरा नियम पानी जबी पीना घूट घूट पीना तीसरा नियम सबेरे उखते ही सबसे पहले पानी पीना चौथा नियम थंदा पानी कभी नहीं पीना याद हो गया? पका? चलो अब आज से इसका पालन शुरूँ माताइं भी करेंगी इसका पालन और माताओं को निवेदन है कि घर के बच्चों को ये नियम संस्कार में डाना अब आज से माताइं क्या करेंगी? खाना परोसने के समय पानी नहीं रखते हुए पानी रख देते हैं ना ये बन रहो जिए जिनको पीना है खाने के पहले पिला कोशे कितने देर पहला है? 48 अगका खानेके पहले 48 मुनेट जब हो तो खूब Dubai के पानी पीलो एक लोटा दो गटा पीने का तरीका प्यां रखना हुण भूब Dubai खाने recycling पानी नहीं पीएगे, खाना खाके बेर भेंटा हो जाग फिर पानी पीएगे, ठीक है? बस ये चार नियम जो पालन करें, जिन्दगी में बीमार ना पड़े, मैं पांचवा नियम भी बता दू हूँ, स्वामे जी उसका पालन करते हैं, इसलिए बता दू है, ये तो चार नि तू बतीस बार चाओ, रोटी का एक टुपड़ा मुं में रखो, और गिन गिन के बतीस बार चाओ, खूब चबा के खूँ, इतना चबाओ कि वो खाना पानी हो जाए, और शरीव में उता हि जाए, तो आइरवघ्यद में कहा जाए कि जो खाने को चबा के खाते हैं, उनको जिन्दगी में रोग आने की दूर-दूर तक सम्भावना ने की खूप चबा चबा के खाओ, बतीस बतीस पार चबाओ, ठीक है? पांचमा नियम आ गया? अब छेता नियम और बता दूए, कभी भी खड़े होके खाना मत खाओ, खड़े-खड़े, ये आयरुवेट में कहा ग खड़ेओ के खाना मनिशकों ने, जमीन पर बैठके खाना मैं बैठााओ, आप भी बैठेओं, इसकोंव क्या केते हैं? सु chant असन, जब हम सुकातन में बैठते हैं तो खाना खाना सभ首先ICO कारिण समझ लो कि सुकातन में बैठेए दःती पर तो आर्वोप्ता खुर। और वो नाभी पर केंद्रित होता है नाभी के परूस में जठ ले तो जठ उससे चार्ज रहता है तो जठ में अगनी बहुत होती है जबापा पांती पांती लगा के खाना करते हैं और अगनी जाता है तो खाना दोगी पचे जा, इसकी ये ये कहा गया भोजं जमीर भैटके अशती से खाना, खड़े खड़े नहीं खाना। यह खड़े खड़े भूल कहते हैं । जो पशू हैं। अब हैं अबihat शेयर के सब पशूर खड़े सक अख़े this statement । नहीं खड़े ख़दे का दोशनों का व्त्यान कैन्य करते यह उत्यार। यह खड़े ख़डे ख़ड़े खाने का मुकसान 설पता ही क्या है जब हम खड़े हो जाते हैं तो गुरुत्वा रषन का जो केंड्र है ना भी वो शिफट बॉके डायाखरं पर आजा का तो डायखरं चारज ओrain यह बुफे सिस्टम में खाना नहीं खाना है यह बुफे सिस्टम में भॉफेलो सिस्टम है वाफेलो माले भैस, भैस खाती है ख़ड़े हो जोगी उसके चार पह हैं, वनुश्यों को नहीं खाना है ठीक है? अब माताओं को एक छोटी सी बात कहनी है, कि हमारे घर में, अकसर माता ही गर्भा वस्था में जब आती है तो आजकल एक बीमारी हो गई है, कि डॉक्टर के पास जाओ, होस्पीटल में जाओ, रच्चा भाते होगा, फिर डॉक्टर उसको कहता है, सीजेरियन करो, प इस मा को बच्चे के जन्ब के लिए पेट कटा, उस मा को जिंदगी भर वजन बढ़ता रहता है, अब मोटी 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 होती जाती है, अब मा सोचती है कि मैं तो कुछ खाती नहीं, फिर भी वजन क्यों बढ़ता, वो वजन बढ़ता, सीजेरियन आउपरेशन के कारण, और उस बजन को पोई कम नहीं करता, फिर उस बजन के कारण बुट्पी दुखते हैं, कमर दुखते हैं, फिर सब बीमारी आती है, तो इसलिए माताओं को लिमितन है कि बच्चों के जन्म के लिए कभी भी ऑपरेशन ना करा है, फिर आप बोलें भी क्या करें, मेरी दो ती बाते हैं ध्यान से सुन लेना, और यह सब बहनें भी सुनने हैं इस बात को, कभी भी किसी मा को गर्भा बस्था हो, तो इसको और आपरेशन ना कराना परें, इसके लिए छोटे छोटे जोटीन उपाई, पहला उपाई ये है, कि हर दिन ग्रात को मा को गाय का दूद पिला धी दाई के, गी, शोटे चोट में एक चमच गी मिलाऊ, थोड़ी सी उसमें हल्ली मिलाऊ, और रोज रात को तिलाना, जब मा को गर्भा बस्था हो, दूसरा जिस मा को गर्भाबस्था होती है, उसको बच्चा स्वस्थ तंओूस्त परदा होना चीए, भीमार हो, बच्च के स्वस्थ परदा होने का सबसे बाराधाद है केल्शियम केल्शियम नाम का एक रसायन होता है जो गर्भावस्था में मां को सबसे जादा जुर्णी होता है बच्चे के लिए और मां के केल्शियम अगर शरीर में जादा है ना तो हड्डियां लचीली रहती है और हड्डिय जिरे लचिला पन लाने के लिए केल्षियम चाले को तो केल्षियम खिलाओ मांFC केल्षियम का मतल children चूना समस्ते पान में जो डगाते इस से इस पुताई पुताय वाले चूने को पानी में डां दो 20-25 दिन पढ़ा रहने तो थंडा हो जाएगा फिर पानी उपर आ जाएगा चूने नीचे बेख जाएगा उसमें से एक छोटा सा चुटकी बर चूना जीरे के दाने के बराबर गेहू के दाने के बराबर किसी भी गर्ममर्ती मां को खेलाना है पानी में मिला के दे दो या तो दाल में मिला के दे दो या छाच में मिला के दे दो या दही में मिला के दे दो किसी में मिला के खिला थोड़ा सा चूना रोज खिला नो महीने लगाता और खिला जो माने फोड़ा फोड़ा चुना रोज खाली आदा महिरे उसको कभी की operation की ज़वरत नहीं पड़ी और जिस माने रात को दूटिया भीड आईके उसको कभी operation की ज़वरत नहीं पड़ी ठीक है? हमारे बच्चे जो operation से होते हैं वो भः कमजोर होते हैं दिमाग से कम जोरोते हैं, शरीर से कम जोरोते हैं मैं तो देश बार में देखता हूँ, सीजेरियन जित्ते बच्चे हैं माता-पिता को तकलीफ करते हैं, खुद को तो जिन्विकी पर तकलीफ देने खुआ है इसलिए कोई भी बच्चा भगवान की करवा से स्वस्त और दंदुरुस्त दुरुस्त पैदा हो इसके लिए सब व्यवस्ताइं भगवान ने शरीर में कर रखी है बस थोड़ी सी साउधानी की ज़रुरत है तो माता इसको याद रखे हैं सभी भी गर्ववती माओं को बहनों को रात को दूद पिलाना ये डाली के थोड़ी हल्दी डाली के और सबेरे चूना पिलाना दूद सबी दही में नहीं तो छाच में नहीं तो दाल में नहीं तो सबजी में नहीं तो पानी में मिला ठीक है और कि जो गर्ववदी माता हैं और भाई भी और श्वस्त माता हैं यह दुनिया की सबसे बहतरी नेक्तरसाइजर इस गटी को चलाके मैंने देखा इस गटी को चलने में सबसे ज़्यादा दवाओ पड़ता है पेट पर और मा के पेट में गरभाष होता है तो बार बार जिस गटी चलाते हैं तो गरभाष है जो है ना एक तो और एक एंटी क्लॉक्वाइज दोड़ों तरफ भूंगता है और पंद्रे मिनिट रोज आपने ये घुमा दिया तो बच्चा तो एकदम स्वास्थ दुरुस्त और तंदुरुस्ती होगा और बिना मा को तकलीज के होने वाला है तो कि गर्भाशे में फ्लेक्सिबिलिटी अगर है किसी भी मा के तो बच्चा तो आराम से बाहर आए तो पंद्रे बीस मिनिट माताई घटी चलाए अगर गर्भावस्था में है तो स्वास्थ हैं तो भी चला सकते हैं और भाई लोग घटी इसलियो चलाएं कि पेट अंदर ह हो जाएगा सालाख जाएगा सावावजी ये आजकल सबकी तोंब बाहर निकल आही है माताओं का पेट बाहर आय तो समझ में आता है वो दृभावस्था में ये पूरुष किस चट्टर में पेट बाहर है इनकी तोंब बाहर क्यों आनी चेहें चेहें और ये अंदर जाना और अंदर लेटाने का सबसे सरव उपाए है घटी चलाना है, तंदर ही मिरत चलाओ लेकिन दोट चलाओ, सब पे तंदर चलाओ, और सबसे कंभीर बात माताओं से मुझे जो पहनी हो ये, कि ये घटी खाली मत चलाना है, इसमें कुछ गेहूं डाल देना, कुछ चना डाल दे पिस तो जाएगा, कम से कम आटा तो आई जाएगा, पंदर मेट में, खाली चलाओ जाओ तो कुछ नहीं हो जाओ लेगा, ये हूं डाल के चलाओ तो आटा आगिया, चना डाल के चलाओ तो बेसन आगिया, ये जो ताजा आटा होता है ना, ये दुनिया की सबसे अग्भु फूठी चीज है, दिख्यान की जानकारी आज के समय की जो ये कहती है, आटा जितना ताजा है, रोटी उतनी ज्यादा दुरुस्त और पंदुरुस्त है, आटा जितना पुराना है, रोटी उतनी खराद, अभि ये शहरों में पिसा-किसा आटा मिलता है, तीन-चिन महीने पुराना इसको खाके सक्क्य फेट खराब हुए। पहले तो माता है रोज सबसे चार बजे उठती थी घटी चलाती थी, आदा एक किलो आटा पीस लेती थी, सुबह काम आता था, शाम को चला, शाम को काम आता था, किसी के पेट इतने खराब नहीं थी, जब से ये आटा आग लानों, उसके लिए काफी है, तो ताजा आटा जितना आप खरोगे, शुरीर उतना ही जुरुस्ता पंदुरुस्त रहने वाए। आटे के बारे में आयर्वोग में कहा गया, कि पिसने के 48 मिनट के अंदर उसकी रोटी बन जानी चाहिए, रोटी बनने के 48 मिनट के अंदर उसको खा लेना चाहिए, अगर इतना कर पाएं, तो बहुत अच्छा है, और मुझे लगता गाओं में तो ये सब कर सकते हैं, क्योंकि घटी गाओं में जिंदा है, ये शोहरवालों को मरने दो, कटने दो, क्यों आप उनकी चिलता है, वो तो मूर्खों के मूर्ख हैं, उन उनको कितना भी समझाओ, वो मानने वाले नहीं, वो घटी नहीं चलाएंगे, वो जिम में जाएंगे, दो दो घटे मूर्खों की तरह से उस पर चलेंगे, पसीना बहाएंगे, लेकिन पंद्रों में घटी चलाने में चुड़बाती होंगा, तो उनकी जाने दो, वो तो द खाती है न तेल, तेल के बारे में आयरुवित ये कहता है, कि वाद के सभी रोगां को संतुलित रखने के लिए तेल, पित के सभी रोगां को संतुलित रखने के लिए देशी घी, और कफ के सभी रोगां को संतुलित रखने के लिए शह, ये तीन चीजों का सेवन ठीक रखने के लिए ते तक्फ तीक रहे तो इसके लिए गुर्ड खाऊ पित ठीक रहे इसके लिए देशी लिखाऊ और बात ठीक रहे इसके लिए तेल खाऊ अब तेल कौन सा कगाना ये मुझे बता है हमारे घर में तेल निकानिये के लिए अगर मशीन है घर में नहीं गाउं गाउं में तो चाहिए तो गाउं में जो गाणी चलती है उस पर निकाला हुआ तेल सबसे अच्छा ये बादार से डुपे वाला तेल लाते है न ये जहर बादार में जो तेल मिलता है जिसको अंग्रेदी में डबल रिफाइंड तेल कहते हैं तेल को रिफाइंड करने में जो केमिकल मिलाए जाते हैं वो केमिकल जहर इसलिए ये डबे वाला तेल आप मत खाए आप तो गानी म और और द convey नवी चावचा क्योंकि जितना अधार होगा हूगा उतना उसका प्रोटीन से जाया अगापन कम fan if पाने मेदे इंद यह सबसे चाही और ऐस हाथ हो रहे हैं यह बादार वाले तेल खाने से हो रहे हैं इसलिए आप बादार का तेल मतलाना गानी पर तेल निकलवा के उसका उप्योग करें वो सर्सों का तेल हो तिल का तेल हो नारियक का तेल हो या कोई दूसरा तेल आप खाते हो मुंफली का तेल हो या कोई भी तेल हो लेकिन घानी में निकल वाया हुआ तेव गानी और दूसरा माता हूँ तो निवेदन है डालडा कभी मतला है दुनिया में महासत्यानाशी कोई एक चीज है तो ये डालडा है इसने सबसे जादा बरबादी लाई है भारत के गाउना थोड़ा सस्ता है लेकिन जहर पर जहर है डालडा का मैंने परिक्षन कराया था तेईस जहर है अकेले डालडा ये कभी मतला है तो आप बोलोगे घर में कोई पूरी पूरी बनानी है तेल में भले बना लेना है डालडा में कभी मतला है सरसों के तेल में पूरी बनाओ बहुत अच्छी बनती है अब मेरी माताई बात मान ले तिल के तेल की पूरी तो इतनी स्वाद होती है जो किसी में नहीं बनती है एक तो नरम बहुत रहती है और एक दम फूल के आती है तिल के तेल की पूरी और सबसे जादा शरील के लिए गुरुसता है तिल का तेल का माने ही तिल है तिल मेंसे ही तेल शब्द बना तो आप तेल में पूरी बना लेना तेल में कचोड़ी बना लेना ये कि डालडा में कभी मतला है और जया में तो उस में भी डालडा मतला जोकि अपने लिए जहर है वो सबके लिए जहर है तेल में ही भणाना ओर में और जैसे शब्द बना इसे लिए बना तेल में अधिके तबी बमसे चोड़ी बना शब्रियम इतनी कुरू अ में कर देना आए तो ती थीसरा मैंने कहा हो शहध मिले तो सबसे अच्छा, Зबुल में ल सै, दूढ म ने थुल स्सक्राइळ vision यह तो पानी में मिलाके पी सकते हैं नहीं तो ऐसे ही चाट के खा सकते हैं, और शेर्द मेहना पड़े, तो गुर्ण खाना है, चीनी बन कर देना माता है, ये चीनी जो है ना, मले हुए जानवरों के हड़ियों से साफ की जाए, आप अगर शाकाहारी है और चीनी खा रहे हैं, तो रोज आपके मुझ में मास जा क्योंकि जानवरों को काटने के लिए कतल खाने चलते हैं साई देश में, उन कतल खानों में जानवरों को काटते हैं, दस करोड जानवर कटते हैं इस देश में हर साफ उनका मास निकलता है, बजार में बिट जाता है, हड़िया निकलती हैं, हड़ियों को ये चीनी मिलें कर फिर वो चीनी आपके पास आती है, इसलिए चीनी परिकुल मत खाये, गुर खाये उसकी पर और गुर जादा अच्छा वो होता है, जो काला काला हो और थोड़ा नाल रंका हो, सफेज गुर बहुत अच्छा नहीं है, तो अब यो निर्मा पाउडर से दोया जाता है, तो यह कुछ बात हैं जो मैंने कहीं, आपके स्वास्ता को दुरूस रखने के लिए, इनका आप उप्योग करिए, एक तो बात किसान भारियों से कहनी है, अगर कोई यहां खेती करने वाले किसान है, तो कि आप खेत में कमी भी, यूरिया डियेपी नहीं डादा, क्योंकि ये यू यूरिया डाला, अगले साल दो कट्टे डालने पड़ेंगे, फिर अगले साल तीप कट्टे डालने पड़ेंगे, फिर चार, फिर पार, वो बढ़ता ही जाता है, कम नहीं होता है, और कट्टे पर कट्टा डालें जो एक तीन मिट्टी पूरी बंजर हो जाती है, मैं पूर और मिट्टी में बुल गया, तो जो पौधे की जड़ है उसमें आजाता, और पौधे की जड़ आया तो तने में आता, तने से फ़र में आजाता, फिर फल को आप खाओ गए आपके शरीर में आजाता, वो यूरिया डिया, और उसी के कारण अब कैंसर जैसी बीमारिया फ़र और तीसा नुकसान ये है, कि यूरिया डिया डिया पी बहुत महला, पहले सब्तर रुपए का एकटा आता था, अब दोसो सब्तर रुपए का कटा होते हैं, और यूरिया डिया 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 डाला है, कम पानी में फसल नहीं होती, और आपके आप पानी ही बहुत कमी ह आप यूरिया डी एपी डालोगे पानी बहुत कर्च होगा अब आझ हुआ सबसे बढ़ा नुक्सान है कि यूरिया डी एपी डाला हुआ जोगी अनाज आप तरदा कर रहे हो वो सबसे सथा विप्ता है पूरी दुनिया उसका भारो में यह आच्छा तो आप यूरिया डियोपी मन डालें, फिर आप वो लोगे क्या डालें, गाय का गोबर डालो, ध्रही का गोबर डालो, भैस का गोबर डालो, जानवरों का गोबर डालो और गोबर डालने का एक तरिका मैं बताता हूं कि मैं वेरे धब्र की लिओ wonderful गाय बहल बहस का 15kg गोबर ले लो और गाय बहस का 15 लीटर मूत्र गोबर और मूत्र को द्रम में दिला लो दिलाने के पाध इसमें इसपे पंदर दिम दखो, पंदर दिम में खाथ तरियार हो जाएग और उस खाथ में 200 लिटर तक पानी मिलाओ और खेत में इस्प्रे कर दो छुड़क दो और हर 21 दिन पर छुड़कते जाओ जबर जस्थ फसल आएगी आपकी बिना यूरिया डाले बिना डियापी डाले दाले मैं पंद्रे साल से कि चाप दो तो इतनी अच्छी आती है पहले में यूरिया डियापी डालता था तंद्रे साल कहले तो एक एकर खेत में बारे कुंटल गिर्म होता था अब मैंने ये गोबर गोमुत्र डालना शुरी किया तो एक एकर खेत में बाइस कुंटल गिर्म होता है पहले यूरिया डियोपी डालता था, एक एकड में 30-40 तंग गरना होता था, अब ये गोगर गोमुत्र डालता हूँ, एक एकड में 90 मिट्रु तंग गरना हो, पहले में कपास करता था यूरिया डियोपी से तो दो डाई कुंटल कपास आती है, अब साथ कुंटल तक कपास आ कि आप तोड़ते जाओं और बेचते जाओं भरपूर सब्जियां पेदा होती हुआ कारण क्या है गाय के बहल के भैस के गोबर में नाइक्रोजन है और इसके अलावा पंद्रे और माइक्रो न्यूट्रियंस है तूप्शों पोशिक का जो यूरिया डियोपी में नहीं इसल गोबर घर के हैं तो खर्चा कुछ नहीं होने वाला आपके है अब यह पूछोगे कि गोबर इकठा गरना तो आसान है मूत्र कैसे इकठा करें तो जानवरों का मूत्र इकठा करने का तरीका है कि जहां जानवरों को आप बांगते हो वो जमीन को थोड़ा पका कर दो एट पथर बिछा दो उसमें एक नाली बना दो एक खड़ा बना दो जो भी मूत्र आएगा वो खड़ी में कठा हो जाएगा उसमें जिबरते ले तो बैलों का गायों का और भैसों का जो मूत्र होता है इसकी एक्सपाईली डेप नहीं है कभी खराब नहीं होता साल दो साल पांस साल दस साल कभी इस्ताम कर सकते तो घंडे में बढ़के ले सकते दूसरा तरीका है कि आपके यह रेट है इस रेट इलिए जमीन में जानवरों को दांदिया आथ हैं तो मूत्र घिरा वो रेट में इकठा हुआ उस रेट को गोवर क के साथ मिला दो तो वो खेक में चला जाए दूसरा तरीका है कि जानवर जब मूत्र करते हैं तो डबबा बरके इकठा हुआ तो आप बोलो कि कितना उनके पीछे पीछे भूने तो पीछे अगर नहीं घूम सके तो यह रेट जानवरों के नीचे डालके रखो सब मूत्र र जानवरों के नहीं घूम सकता है पर उत्रेक को गोबर के साथ मिला के खाट मता हमाड़ी। तो गोबर गोमुत्र की खियती करों यूरिया डीयपी बार्त तो एक मैंने आपको हिसाब बताया कि भारत के लोग बीवार ना पढ़ें तो साथ माग करोर बचता है। थान प्ध इसका बाजार में मूर लिक दो गुना है, तीन गुना है। मेरे गाउन में पुछ किसान है, जो गोगल को मुत्र से गयूं करते हैं, उनका गयूं 26- 28 rrk बूटा है। जो यूरिया के यहmy से गयूं करते हैं, वो 10 rrk से जादा कभी नहीं रिखता है। मारे धाई गुना जादा मूली मुलना है, दाज्रे का मक्य का, तो कीमत अच्छी मिलेगी, उत्पातन बढ़िया होगा, खर्चा आपका कम होगा, सानी की जगुरत जादा नहीं पड़ेगी, ऐसी अच्छी खेती होती है गोगर गोमुत्र से, तो किसान भाई बहन सब गोगर का ही उप योग करें, विदेशी वस्तुओं को ना करें, बाजार में हजारों विदेशी वस्तुओं बेख रही हैं, जैसे पेपसी कोणा, कोका कोणा, कॉनिगे, क्लोज अप, पेपसिव, सिपाका, पोरेंस, लक्स, लाइफ, बॉय, लिरेई, बैक, सोना, पीव, ऐसी दो हजार से जारा विदेशी वस्तुओं बाजार में, इनको खरीदना आप बन करते हैं, इनकी जगे हमेशा स्वदेशी वस्तुओं खरीदो, देशी वस्तुओं खरीदो, तो भारत के लोग अगर विदेशी वस्तुओं को बन करके देशी वस्तुओं खरीद ये लगे, तो स बीमार ना पढ़े तो साथ लाक करोर बचा यूरिया डियपी बंद करके बोवर गों उच्रे डालें तो पांच लाक करोर बचा तो साल में करीब करीब 12-15 लाक करोर बीच भी बचत देश की होती है और यह इतना धन है कि इसको हरसा भी कठा करते रहें तो पांच साल में गरीबी मिट जाती है तो गरीबी मिटाने के लिए कोई देशों में भीक मांगने की ज़रूरत नहीं है जो ब्रष्टाचार हो रहा है पूरे देश में इस ब्रष्टाचार को भी रोखना है और ब्रश्टाचार में जो लोग लगे हुए हैं, इन सब को फासी के फंदर चढ़ाना है, पूरे देश में हमें पभ्यान करा रहे हैं, कि ब्रश्टाचार करने वादर जो लोग हैं, उनको एक ही सजा होनी चाहिए, म्रत्यु धंड, उनके लिए फासी का फंदर ही होना चाह आज हमारे देश में कानून ऐसे हैं, कि ब्रश्टाचारियों को कोई सजा नहीं मिलते हैं, आप जानते हैं, मुगत में चलते ही रहते हैं, चलते ही रहते हैं, और ब्रश्टाचारी छुपता साव की तरह से देश को चलते ही रहते हैं, चलते ही रहते हैं, ये व्यवस्ता जिसने भी भष्टाचार किया रिश्वती भूसी और सिद्ध हो गया तो तीन महीने में उसको फासी हो जानी चाहिए ऐसा नया कानून हम बनवाना चाहिए जोगी भष्टाचारियों में देश का बड़ा प्तून दिया है आपको मालूमें कि नहीं हर साल इस देश में 20 लाख करोण रुपय का पुजट बनता है और उसमें से 18 लाख करोण रुपय भष्टाचारी भूट के खाया से सरकार के आंकड़े हैं 2 लाख करोणी देश के काम दे लूट के जो रुपया खाया जाता है हर साल इसको ले जाके विदेशी बैंकों में जमा कर देते विदेशी बैंकों में ब्रश्टाचारियों अब तक 110,000,000 क्रोण रुपय लूट के रख लिया है प्रश्टाचारियों ने जो धन रूटा है 110 लार करोड इसको भारत में वापस लाना है और इसको देश की राष्ट्रिय संपत्ति बनाना है और इसको देश के विकास के काम में लगाना है आप बोलेगे यह कैसे होने वाला है इसको करने के लिए संसग में जाना पड़ेगा किसी एक कालिको या के लिए भाई को या बहन को जो संसग की तरह से संसग में प्रस्टाव रखे और वो प्रस्टाव यह होगा कि 15 अगस्तों 17 के बाद भारत में जितना भी पैसा लूटा अगरा भुष्टा चार्विनाजन से वो पैसा राश्ट्र की संपत्य है ऐसा प्रस्ताव संसग में रखना जब संसग में यह प्रस्ताव आएगा तो उस पर बहस होगी बहस वालेकिन आप देखना कि कौन-कौन विरोध कर रहा है उसका जो विरोध करेगा पकी बात है उस कि जो जो लूट खोन देता मिलेंगे सब का मूँ कारा करके गजे पर बिठा के उनका सरकस में काने होगे कभी-कभी तो हमारे कारिकरता इतने कुस्से में आते हैं वो गते राजी भाई यह तो कुछ नहीं है इससे भी आगे की सजा रही है यह लूट खो प्रस्ताचारियो को बिल्ली के अतारों से रुटा रखाई थे नीचे आग जलाचे उसमें मिर्ची का पाउदर भोगे थे तब दूसरों को समझ में आये था कि लूट क्यों नहीं करने हैं कभी-कभी मेरे दिल में आता है कि सब ब्रश्ताचारियों को अतारी के जाल पर भरके हिंद मास आग देश को मितकराना इनका पैसा वापस लाना संसत में कानून बनाने के लिए एक संसत चाहिए तो स्वामी जी नहीं का कि चाहंद साल में कोई तो मिलेगा नागी जो संसत में प्रस्ताव रखेगा मिल गया तो अच्छा है नहीं मिला तो 2014 में हमारी तैयारी है कि पूरे आगने हम भीग मालेंगे कि एक संसत को जिता कर पहुंचाईए जो विदेशी धन को वापस लाने के लिए कानून बना है और हो सकता है देश के लोग 555 संसतों को पहुंचा गे इसी काम के लिए और वो अगर पहुंच गए तो पूरे देश की व्यवस्था हम बदल देंग देश को भी देशन के लिए एक सो दसलाक करों विदेशों से देश में राफस आजाए इस से देश का विकास तीन बार हो सकता है बारत देश को तीन बार बनाया या सकता ही इतना नहीं है एक एक गाओं को बिजली दे सकते ही, हर गाओं में रोज़कार हो सकता है, हर गाओं में सड़क हो सकती है, हर गाओं में हॉस्पीटल डॉक्टर चिकित साह हो सकती है। सारे विटास के लिए फचासला करोर चाहिए और एक सो दसला करोर भी देशों से आजाए है। तो ये काम भी करना है। ऐसे कुल मिलाकर चौंसट काम करने हैं। इन सभी कामों के लिए भारत स्वामिमान का अभयान बनाया है और इसको शुरू किया है। आप बोलेगे हम क्या इसमें मदद कर सकते हैं। आप इस भारत स्वामिमान के अभयान में बहुत बड़ी मड़ि कर सकते हैं। इस काम को करने के लिए 15 करोर कारीकर्टा चारिए पूरे देश अभी तक हमारो पास ढारीदाक है राज करोर हमें बनाने तो आप इसके कारीकर्टा ओजाए इस बारत सुहनमन के सबस्से हो जाए इसमें आपको मिल जाएगा यही आपको बठवा दिया जाएगा व้ फर्म में नाम पता, फोन नंबर देजिए भरके और उसमें 51 रुपई का दान है जो आप हमारे ट्रस्ट को देंगे और आप हमारे मेंबर हो जाएगे 51 रुपई का दान देंगे कोई भी सामाने सरफ से हो सकता है और 100, माफ करिए 2100 रुपई का दान करें जो सकता है तो आप 51 रुपई या 2100 रुक आपकी छहंपा पर हो आप इसके स्यभप से बन जाएगे हमारी संख्या हमें 5 करोर कर्ने 5 करोर जिस दीन संख्या हो जाएगी उसी दिन हमारे सारे सपने पूरे हो जाएगी आप जानते हो भारत में कोई भी अच्छा काम कराना हो तो बहुमत चाहिए, अलिप मत में यहां कोई काम नहीं होता है, हर काम को करने के लिए बहुमत चाहिए, और बहुमत के लिए लोग अभी ताकत चाहिए, तो आपके पास जो ताकत है, वो भारत वाधिमान में शामिल कर तो हमारा बहमत हो मैं हमारे अकेले संधतन के पास जब फांच करोर हो जाएंगे तो सब तार्टियां एक तरफ हमारा संधतन एक तरफ हम जो चाहेंगे वही काम इस्देशन होगा उसके लिए आप को इस संधतन से जुड़ना है जोकर इसकी ताकत बढ़ानी है और ताकत बढ कान को कराई इसी काम के लिए प्रम्पुजी मी इस्वाभी राम देव जी ने भारस्वागमाई बनाया है हम सब इसी सहयोग में उनके साथ लगे हुए है आप भी हमारी सहयोगी हो जाए ऐसी बिनम्व भागना से मैं आपके पास आया आप योग सीखें प्राणा हैं आप जीवन जीने के तभीके सीखें, खान बांग के नियम का बालन करें, स्वादेश्वी वस्तुरा का उप्यूग करें तो देश को बला होगा, और यह सब करते हुए भारत स्वाधिमाई के सरफ से हो जाए, तो हम कानूं बदल के देवस्थान नहीं बनाना चाहते हैं, उसी के आप सब के साम में ये निवेदन है, आप इस अस्मीकार करेंगे, तो ये कामजंदी होगा, और दूसरे लोगों को इसमें शामिल कराएंगे, तो आर जोली होगा, यही वादना से आप सब कायभार यत्त करता हूं, जन्यवाद देता हूं, और इस पात कि मुस्त हमा चाहता लेकिन ये बाइदा करके जाता हूं कि दुबारा कंजी आप याद करेंगे, तो फिर जरूर आँगा, और इसको इस पाते बाते और दूसरों को सिखाएं, प्रायाम सीखें, दूसरों को कराएं, और अपने जीवन को मुख्ष की तरफ ले जाएं, और दूसरों को प्रिवन राजी युजी दिक्षित का संभून ग्राम तिलाने स्वासियों वे जोशी परिवार की ओट से, स्या हर्देश अगी दंदन करते भी, जोशी परिवार के सदेशे पुस्मालब कर लेंगे, और जो भारस्वाजमान के कारिये करता है, वो पुस्माल दूसरों करे जिनको जरूर्द है, वो आजे ले ले नहीं है, अजो बड़ा आवार को हम सेत्र की होटे करेंगे, जाजी ओजी साप का, और प्रसिक सेत्र दोनिया पदा लेए हुंका, उतकर सांति साथ, हम शेत्रमाशी, अजो बड़ा करेंगे, जो उनों इतना बड़ा कारिकर बच लिया, ये जरूर सिखवारा कि खुछ प्रचार कम हुआ, जन्ता ने लाग कम लिया, अगर प्रचार जाड़ा होता, बहुत बदी जन्ता आज जेल आप ले सकते थी, तो आज इस अच्छर परपादारे सभी मा नुगाओं का, इस तिरा जेतर के जल्दा के लिया, आज इक आवान जाबिता काउं धन्यवाद, जिसको फर्म भले हो, आज मिया अप्रपत है, तो लेकर के भल दे है, गाम ग्रहवाश्यों को दोशी परिवार के लिया, जोगि आपने इतनी चिल्चिलादी धोश में बें कर स्रीमान राजी जी दिक्षित का प्रेख्यान जुला और विज्ञाले कि मिट्वाक्ष जिभॉण सिंगी को विजन्यवाद देखें कि उन्हों ने इस योशी विर इस कार्येक्रम के लिए अपना विज्ञाले प्राइन उग्रप्ष गिया बारस्वाली मान के गाये करता हूँ जल्दी से आगे स्रीमान राजी जी दिक्षित का समान के रहेंगे फुष गुष दुछा दौरा और लेकार ग्राम से जितने भी फाइबंद उपदारे उन सभी को तिलारे इस ग्राम वाज सो जोसे से दौरा